Hey guys, CA foundation का रिजल्ट आया है, CA Foundation आपका नहीं निकला है, आप बड़े चिंतित हैं, आप बहुत ही लो फील कर रहे हैं, आपको किसी से मिलने का मन नहीं कर रहा है। होता है, होता है, ये सब चीजें होती हैं और ऐसा तुम्हारे साथ नहीं, बहुत सारे बच्चों के साथ होता है। मैं कहूंगा कि हर किसी के साथ होता है। तो ये फेलियर हम सबकी लाइफ में कभी ना कभी आता है और कई बार आता है, ऐसा नहीं है कि एक ही बार फेलियर आ गया। हाँ, ये बात अलग है कि मोस्ट प्रोबेबली स्कूल लाइफ तक हमने ऐसे फेलियर नहीं देखे हुए होते हैं। और जिस दिन सीए का कोर्स चूज किया था, हमें पता था कि सीए एक टफ सब्जेक्ट है, एक टफ कोर्स है। सीए कोई ऐसा छोटा मोटा कोई बीकॉम ग्रेजुएशन करने जैसा कोर्स नहीं है। तो इसीलिए सबसे पहले अगर आपको बड़ा दुख हो रहा है कि आप फेल हो गए, तो पहली बात मैं आपको बोल दूं कि इतना भी दुख मनाने की जरूरत नहीं है, इतना भी दुख मनाने की जरूरत नहीं। तुम सीए का कोर्स कर रहे हो बॉस, तुम कोई छोटा मोटा बीकॉम फाउंडेशन का कोर्स नहीं कर रहे हो, है? दुख मनाने की जरूरत नहीं। मैं जानता हूं कि मेरे वर्ड्स हो सकता है लगे कि अरे यार सर ऐसे थोड़ी होता है, दुख तो दुख होता है ना, बात सही है, बट याद रहे तुम एक लेवल का कोर्स कर रहे हो और उसमें limited percentage of marking passing रहता है। तो अपने आप को काबू में रखो। हाँ, गलतियां की हैं, डेफिनेटली तुमने गलतियां की हैं, ठीक है ना, पढ़ाई कम की होगी, कुछ कुछ चीजों पर ध्यान नहीं दिया होगा, वही टाइम आ चुका है एनालिसिस करने का। अब ये टाइम आ चुका है तुम्हारा एनालिसिस करने का। तो इस वजह से अब ध्यान रखना, अगले अटेम्प्ट में ये चीज वापस से नहीं होनी चाहिए। नवंबर 22 के लिए तुम्हें वापस से उठ खड़े होना है। अंडरस्टूड और नॉट? अब मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा, मैं आपको कुछ पर्सनल टिप्स दे रहा हूं जो मैं पिछले 11 साल के टीचिंग एक्सपीरियंस में ऑब्जर्व करता आया हूं कि ये टिप्स अगर किसी ने बहुत अच्छे से फॉलो कर ली तो पास तो छोड़ो, रैंक भी आ सकती है, और आई भी है ये टिप्स को फॉलो करके। तो ये पर्सनल टिप्स को ध्यान से सुनिएगा, आपके नवंबर 22 के लिए आपको बहुत ज्यादा हेल्प होंगी, ठीक है ना। और ये वीडियो जरूर सबके साथ शेयर करिएगा। तो सुनिए मेरी पर्सनल टिप्स को। जो लोग मुझे नहीं जानते हैं, I am chartered accountant Jai Chawla, teaching accounts, advance accounts and CA intermediate and CA final financial reporting. Vsmart Academy, आपने नाम सुना ही होगा Vsmart Academy का, ऑल ओवर इंडिया में हम Vsmart Academy का कोर फैकल्टी हूं, ठीक है। अब ध्यान से मेरी इन चीजों को, टिप्स को सुनिएगा, आपको बहुत इंपॉर्टेंट आएगा और हो सके तो स्क्रीनशॉट ले लेना। ये टिप्स क्या है, ये टिप्स ध्यान से देखिएगा। Take 2 breaks, 2 days breaks, 2 दिन का ब्रेक ले लो। बिल्कुल आप भूल जाओ कि पढ़ाई कुछ होती है, 2 दिन का ब्रेक लो, अपने दिमाग को ठंडा करो। कई लोग ये गलती करते हैं कि अरे रिजल्ट आया, चलो बुक उठाना शुरू और चलो अब मैं वापस से पढ़ता हूं। अच्छी बात है ये, this shows your sincerity, but that doesn't mean कि आप कुछ ज्यादा ही अच्छा काम कर रहे हो, आप बिना प्लानिंग के उतर रहे हो। मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग is, 2 दिन का ब्रेक लो, उस 2 दिन में अपना दिमाग ठंडा करो, रिजल्ट से बिल्कुल दूर हो जाओ। क्या रिजल्ट आया क्या नहीं आया, दूर हो जाओ। 2 दिन अपने आप को रिजल्ट से दूर कर दो और रिजल्ट देखना बंद कर दो। जो पास हुआ है, जो फेल हुआ है, रिजल्ट देखना बंद कर दो। अपना दो दिन का ब्रेक ले लो, कोशिश करके कहीं घूमने निकल जाओ अगर कहीं लगता है, कोशिश करके उन दोस्तों के पास जाओ जो दोस्त तुम्हारी इस फील्ड के नहीं है, जो दोस्त तुम्हारी इस फील्ड के नहीं है वो दोस्तों के पास जाओ, तुम्हें हंसाएंगे, तुम्हें थोड़ा सा तुम्हारा माहौल चेंज करेंगे और वो तुम्हारे लिए जरूरी है। इन 2 दिनों में क्या होगा ना, तुम थोड़ी सी ना दिमाग अपना चलाना शुरू करोगे, अपना वापस से सोचना शुरू करोगे कि यार मैं क्या क्या कर सकता हूं, मैं कैसे कर सकता हूं। थोड़ा सा दिमाग चलना शुरू होगा। 2 दिन 3 दिन में एक स्ट्रेटेजी बनना हल्की फुल्की शुरू हो जाएगी और फिर फ्रेश स्टार्ट करो, फिर अच्छे से फ्रेश स्टार्ट करो। दूसरी चीज कंसिस्टेंसी। ये मैं आपको रैंकर लेवल स्ट्रेटेजी बता रहा हूं कंसिस्टेंसी वाली। आप किसी से भी पूछ लीजिए, अगर आपको पढ़ाई में अच्छे मार्क्स लाने हैं, आपको रैंक लाना है, रैंक नहीं लाना है, आपको अच्छे मार्क्स लाने हैं, आपको कंसिस्टेंसी की जरूरत है। कंसिस्टेंसी किस रूप में? कंसिस्टेंसी इस रूप में, कई बार हम जोश जोश में कहते हैं अब देखना मैं कितना पढ़ता हूं, हम 1-2 दिन अच्छे से पढ़ भी लेते हैं, वापस से टाइम टाइम फिर। ऐसा नहीं चलता, किस तरीके से नहीं चलता। कंसिस्टेंसी का मतलब है कि अगर मैंने डेली 6 से 7 घंटे पढ़ने का टाइम टेबल बनाया है, प्लान किया है, तो मुझे डेली 5 से 6 घंटे पढ़ना है। डेली मैंने सोचा कि मुझे 10 घंटे पढ़ना है तो मुझे डेली 10 घंटे पढ़ना है, मुझे कोई छुट्टी बीच में नहीं रखनी। और अगर किसी वजह से पढ़ाई एक आध दिन में 10 घंटे नहीं भी हो पाई, 6 घंटे 7 घंटे हो पाई, तो वो 3 घंटे मुझे अगले दिन ज्यादा पढ़ाई करके कवर करना है, बट मुझे कंसिस्टेंसी मेंटेन। देखो अगर मैं देखो सिंपल सी बात है, तुम हर सब्जेक्ट में एक्सपर्ट नहीं हो सकते, ये बात लिख के रख लो। कुछ सब्जेक्ट्स तुम्हें अच्छे लगते होंगे, कुछ सब्जेक्ट्स तुम्हें बुरे लगते होंगे, ये बात भी लिख के रख लो। बट अगर तुमने कंसिस्टेंसी अप्लाई कर ली ना सभी सब्जेक्ट के साथ और डेली बेसिस पर पढ़ाई का टाइम टेबल बना लिया ना, कंसिस्टेंसी कर लिया ना, तो तुम्हें जो सब्जेक्ट अच्छे नहीं लगते वो भी तुम्हें अच्छे लगने लगे। तो डेली कंसिस्टेंसी का मतलब यह है कि डेली के 10 घंटे की पढ़ाई का एक शेड्यूल बनाओ कि मुझे डेली बेसिस पे पढ़ना है, मतलब चाहे बीच में फेस्टिवल आए, चाहे कोई घर वालों के काम आए, वो एक्स्ट्रा उसके लिए मुझे अलग से टाइम निकालना है तो ठीक है, मैं वहां से भी टाइम चुरा चुरा के अपना टाइम निकालूं, मुझे 10 घंटे पढ़ने हैं। ये नहीं होता कि यार जोश जोश में हफ्ता भर पढ़ लिया, बीमार कर लिया अपने आप को, तबीयत खराब हो गई, वापस से फिर 5-6 दिन बाद वापस आए और थोड़ा सा ना अब स्लो हो गया कि चलो ठीक है देखते पढ़ते हैं, आज नहीं कल कर लूंगा, चलो फिर कर कर, ऐसा नहीं चलता बॉस। कंसिस्टेंसी रहेगी, कंसिस्टेंसी करनी पड़ेगी। दूसरी बात, तीसरी बात, कितने सब्जेक्ट्स हमें दिन भर में उठाने चाहिए? फाउंडेशन के 4 सब्जेक्ट्स हैं, अकाउंट्स, इको, मैथ्स और कौन सा है, अकाउंट्स, इको, मैथ्स और लॉ, ठीक है ना। 2 थ्योरी है, 2 प्रैक्टिकल है। बेटर रहता है कि आप दिन में 2 सब्जेक्ट्स उठाओ, एक थ्योरी एक प्रैक्टिकल का कॉम्बिनेशन, the best, सबसे बेस्ट। 2 से ज्यादा सब्जेक्ट मत उठाओ, बहुत तकलीफ में आ जाओगे आप। कंसिस्टेंसी यहां पर भी आती है, किसी एक सब्जेक्ट को अगर टाइम दे रहे हो तो उसको 1-2 घंटे में कुछ नहीं हो जाएगा, उसको 2-3 घंटे में तो हमारा वार्म अप होता है, उसके बाद लगता है कि हाँ चलो अब हम प्रैक्टिस करना शुरू करते हैं। जैसे ही साला तुम्हारा वार्म अप खत्म होगा 2-3 घंटे में तुम बोलोगे चलो मेरा दूसरा सब्जेक्ट करने का टाइम आ गया। क्या ही मतलब है यार, ये से इससे इससे कोई सेंस नहीं है। मेरी बात समझ में आ रही कि नहीं? तो दिन में सिर्फ 2 घंटे की स्ट्रेटजी बनाओ, दो सब्जेक्ट्स की स्ट्रेटजी बनाओ। 5 घंटे एक सब्जेक्ट, 5 घंटे दूसरा सब्जेक्ट, दिन में 10 घंटे आपको निकालने पड़ेंगे। 2 सब्जेक्ट्स दिन भर में। प्रैक्टिकल का कॉम्बिनेशन सबसे बेस्ट रहता है। उसमें भी मैं पर्सनली मानता हूं कि जब हम नींद से उठते हैं, नींद से कितने बजे उठते हैं मैं ये नहीं बोल रहा हूं, मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि सुबह अर्ली मॉर्निंग उठो, अच्छी बात है उठना अर्ली मॉर्निंग, बट अगर मान लो तुम लेट नाइट स्टडी वाले हो तो मैं तुम्हें ये बोलूंगा, क्योंकि मेरा भी लेट नाइट स्टडी वाला था, तो मैं दिन में मैं सुबह लेट उठता था। सुबह उठने के बाद क्या होता है ना, अपन फ्रेश होते हैं, अपन रिफ्रेशली काम कर सकते हैं, चीजों को सोच सकते हैं। उस टाइम पर उठने के बाद आप थ्योरी सब्जेक्ट पर कॉन्सेंट्रेशन करो। पूरा स्ट्रेटजी बता रहा हूं। सुबह उठो, थ्योरी सब्जेक्ट पर कंसंट्रेशन करो, 5 घंटे आपको थ्योरी सब्जेक्ट पर काम करना है। जब आप थ्योरी सब्जेक्ट पर 5 घंटे काम करोगे तो इन 5 घंटे के बीच में छोटे छोटे बीच में ब्रेक ले सकते हो, छोटे छोटे 10-10 मिनट के, ज्यादा नहीं। ऐसा नहीं कि मोबाइल उठाया अपन ने ब्रेक ले लिया तो यार आधा घंटा कैसे निकल गया मालूम ही नहीं पड़ा, ये बेवकूफी मत करो, ठीक है ना। छोटे छोटे बीच बीच में ब्रेक्स लो, ठीक है ना। 5 घंटे की पढ़ाई में तुम्हारा होना चाहिए कि यार इफेक्टिव तुमने 4-4.25 घंटे तो मिनिमम पढ़ा तुमने, ठीक है ना, पूरा तुमने थ्योरी कंप्लीट कर लिया। अब बीच में कहीं ना कहीं दिन की नींद लेना जरूरी है। 1 से 2 घंटे की दिन की नींद लो, ये बहुत जरूरी है, क्योंकि तुम जब सुबह उठ के 5 घंटे एक सब्जेक्ट को दे रहे हो, अब तुम्हारा दिमाग तुम्हें कहने लगेगा कि बस बहुत हो गया, मुझे आराम चाहिए। और अगर तुमने अपने दिमाग को प्रेशर दिया तो फिर टाइम टाइम फेस। 5 घंटे एक सब्जेक्ट को कंप्लीट करने के बाद दिन का थोड़ा खाना वाना खाने के बाद एक नींद ले लो, खाना खाने के बाद नींद कर लो, 2 घंटे की नींद भी चलेगी। उसके बाद वापस से एनर्जाइज हो जाओ और प्रैक्टिकल सब्जेक्ट उठाओ। 5 घंटे प्रैक्टिकल सब्जेक्ट, 5 घंटे प्रैक्टिकल सब्जेक्ट उठाने के बाद जब तुम्हारे दिन में 2 सब्जेक्ट्स खत्म हो जाएंगे ना, फिर बिल्कुल भी पढ़ाई का मत सोचो, फिर बल्कि ये सोचो कि आज मुझे कौन सी सीरीज, कौन सी वेब सीरीज निपटानी है, आज ये मैच आने वाला है, ओके आज ये मैच भी देखूंगा, ठीक है हाईलाइट्स देख लूंगा यार, मेरे टाइम पे, मेरे पढ़ाई के टाइम पे मैच चल रहा है, हाईलाइट देख लूंगा, ठीक है घर वालों से बातचीत कर लूंगा, उनको भी अच्छा लगेगा, उनको भी इंपॉर्टेंस दूंगा। तो ये सब करने का भी सब समय मिलेगा ना, तो माइंड रिफ्रेश रहेगा। पढ़ाई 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 से कुछ नहीं होने वाला। अगर पढ़ाई में कंसिस्टेंसी रही ना, तो पर्टिकुलर रात में अगर तुम सपोज 8 बजे 9 बजे भी फ्री होते हो, उसके बाद 1-2 घंटे थोड़ा सा कुछ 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 एंटरटेनमेंट करो अपने लिए, कुछ एंटरटेनमेंट, कभी दोस्तों के साथ मिलने चले गए, कभी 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 हमने घर वालों से बातचीत कर ली, उनको इंपॉर्टेंस दे दी, कभी वेब सीरीज देख ली, कभी क्रिकेट मैच देख ली, कुछ भी यार जो मन करे, जो तुम्हारी हॉबी हो, कुछ गाना बजाना आता है वो कर लिया, ये सब साथ में चलेगा ना, पर पढ़ाई के साथ तो मजा आएगा पढ़ने में। अगर पढ़ाई अच्छे से नहीं होगी तो ये काम अच्छे से नहीं कर पाओगे, या फिर अवॉइड करने के लिए ये बस करते रहोगे, ये करते रहोगे ताकि चिंता से सामना ना किया जाए, तो कुछ नहीं होगा। दिन में 2 सब्जेक्ट उठाओ, 10 घंटे की सब्जेक्ट, 10 घंटे की पढ़ाई मिनिमम दिन में होनी चाहिए। अभी टाइम आ चुका है।
प्रैक्टिकल सब्जेक्ट करते वक्त हम सबसे बड़ी गलती क्या करते हैं? हम सबसे बड़ी गलती करते हैं कि हमारे सामने सॉल्यूशंस भी होते हैं। दूसरी गलती हम ये करते हैं कि हम क्वेश्चन सॉल्व करते वक्त हम टिक टिक खेलते हैं, हम सारे क्वेश्चन सॉल्व नहीं करते। स्पेशली मैं अकाउंट्स की बात कर रहा हूं, मैथमेटिक्स में तो फिर भी चलो बहुत सारी चीजें हो जाती हैं जल्दी जल्दी, शॉर्ट ट्रिक्स होती हैं। अकाउंट्स में थोड़ी कोई शॉर्ट ट्रिक्स होती हैं। तो अकाउंट्स में क्या होता है, लेजर वेजर ये सब दुनिया भर का बैलेंस शीट, हाँ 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 ऐसा होगा, हाँ देखो ऐसा ही है, हाँ ऐसा है, अच्छा ये पॉइंट पढ़ाओ, इसका ना ऐसा होना चाहिए लगभग लगभग इसमें, हाँ चलो देखा ऐसा ही है, चलो टिक लगाओ, इसमें ऐसा होना चाहिए, अरे नहीं अच्छा ऐसा नहीं है, चलो मैं याद रखूंगा, ये नहीं चलेगा, ये ऑडिट ऑडिट नहीं खेलना है, ये टिक टिक नहीं लगाने का है। आपको writing practice, question solving practice करनी है बिना सॉल्यूशन को देखे हुए। बिना सॉल्यूशन को देखे हुए आपको क्वेश्चन की प्रैक्टिस लगानी है, तभी मालूम पड़ेगा कि कितना पानी में हो, कितना कितना तकलीफ हो रही है तुम्हें क्वेश्चन सॉल्व करते वक्त। तब रियलाइज होगा कि हाँ यार तकलीफें बहुत हैं, मेहनत करनी पड़ेगी, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करो, ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करो। थ्योरी सब्जेक्ट जब पढ़ रहे हो, मैंने अगर बोला कि सुबह अगर मान लो थ्योरी सब्जेक्ट पढ़ रहे हो, एक बार पूरा थ्योरी सब्जेक्ट पढ़ लिया ना, उसके बाद रात में थोड़ा ब्रेक के बाद, थोड़ा टाइम देने के बाद रात में जब तुम अपना दूसरा सब्जेक्ट कंप्लीट कर लेते हो, सिर्फ अपने आप के लिए 15 मिनट निकालो उस थ्योरी सब्जेक्ट के लिए फिर से, और उस 15 मिनट के अंदर जो भी तुमने आज पढ़ा था उसको अपनी राइटिंग में बिना बुक से देखे हुए, ताकि जो पढ़ा था वो याद है कि नहीं ये देखने के लिए, अपने आप को टेस्ट करने के लिए समरी नोट्स बनाओ, शॉर्ट में समरी नोट्स बनाओ, चार्ट बनाओ, ताकि ये कॉन्फिडेंस आए कि हाँ जो सुबह पढ़ा था वो मैं अभी लिख पा रहा हूं। शॉर्ट में लिखो, शॉर्ट में समरी नोट्स बनाओ, बट वो चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे तुम्हारा लॉ का सब्जेक्ट हो, चाहे तुम्हारा इकोनॉमिक्स का, ये बहुत जरूरी है। अंडरस्टूड और not clear है कि नहीं? तो ये बातें, ये सारी बातें अगर ध्यान रखोगे तो मैं बिलीव करता हूं कि आने वाले अटेम्प्ट में तुम्हारा सिक्का चलेगा, नहीं तो वापस यही सिचुएशन होगी और एक समय आएगा जब तुम्हें फील होगा बस 2-3 अटेम्प्ट हो गए, CA Foundation, मैं सीए में कंटिन्यू नहीं कर सकता, 1 से 1.5 साल बर्बाद हो गया मेरा, अब बस मैं कुछ और कर लेता हूं, मैं बैंक पीओ की तैयारी, मैं पापा को उनके बिजनेस में हाथ बटा देता हूं। बेटा ये फील अगर जिस दिन से आ गया गए काम से। और ये हमेशा याद रखना, पढ़ाई करते वक्त तुम इस फील्ड को तुमने किसके कहने पर चूज किया था, अपने मन की बात मानी थी या फिर किसी के कहने पर चूज किया था? अगर अपने मन की बात मानी थी तो इसका मतलब तुम्हें प्रूव करना है बाकी लोगों को, और तुम अपनी इच्छा से इस कोर्स में आए हो बेटा, याद रखना, अपनी इच्छा से आए हो, तुम्हें किसी ने फोर्स नहीं किया था। तो यहां पर तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है अपनी इच्छा को पूरी करने की। माँ बाप के लिए मत पढ़ो, अपने लिए पढ़ाई करो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अंडरस्टूड और नॉट? तो मैं आशा करता हूं कि आपको ये सारी चीजें समझ आई होंगी। इसके अलावा अगर आपको ऐसा लगता है कि यार पिछले अटेम्प्ट में हमारी तैयारी अच्छे से नहीं हो पाई थी, पिछले अटेम्प्ट में हमारी तैयारी अच्छे से नहीं हो पाई थी, एक आध कोई सब्जेक्ट अच्छा नहीं था, ऐसा लग रहा है कि वापस से क्लास ले लेनी चाहिए, तो Vsmart Academy आपके साथ है। अगर आपको ऐसा लगता है कि आपको वापस से क्लासेस लेनी चाहिए तो मैं आपको रिकमेंड करना चाहूंगा Vsmart Academy के CA Foundation के नवंबर 22 के कोर्सेज। आप हमारी वेबसाइट पर जाइए vsmartacademy.com, उसमें आप जाइए फाउंडेशन के अंदर, और फाउंडेशन के अंदर आप जाके आप देखेंगे नए बैचेस आ रहे हैं, लक्ष्य बैचेस आ रहे हैं चारों सब्जेक्ट्स में, हर फैकल्टी अवेलेबल है। तो जो सब्जेक्ट आपको चाहिए, आपको कॉम्बो चाहिए, आप अवेल कर सकते हो। पर वही आप लेक्चर्स देखने का सोचें जहां आप बहुत ज्यादा डिमोटिवेटेड हो, आपको कुछ नहीं आता, आपके कॉन्सेप्ट स्ट्रांग नहीं है, आपको बिल्कुल कुछ नहीं आता, वो सब्जेक्ट लीजिए। अगर आप मोटिवेटेड ऑलरेडी हो, अगर आपको लगता है कि मेरे को आता है सब अच्छे से, बस एक अच्छी रिवीजन चाहिए, तो बिना लेक्चर्स के भी आपका काम हो जाएगा। ठीक है। सो गाइज, मैं आशा करता हूं कि ये वीडियो आपके लिए बहुत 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 अच्छा इंपॉर्टेंट रहा होगा। शायद इस वीडियो की कुछ बातें आपको समझ में आ जाएं, आप अप्लाई करें। अगर आपको लगता है कि ये वीडियो आपके लिए काम का है तो जरूर ये वीडियो बाकी लोगों के लिए भी काम का होगा और आप बाकी लोगों के साथ जरूर शेयर करेंगे। Thank you so much. Social media पे अपना टाइम देना बंद कर दो, सोशल मीडिया पे अपना टाइम देना बंद कर दो। इससे बेहतर है अपने घर वालों को टाइम दो। जब फ्री टाइम मिल रहा है घर वालों से बात करो, घर वालों से बात नहीं होती अच्छे से, चलो दोस्तों से बात करो, दोस्तों से बात करो, स्पेशली वो दोस्त जो तुम्हारी सीए फील्ड के नहीं, ठीक है ना। कोई मैच देख लो, कुछ अच्छी इंटरेस्टिंग बुक पढ़ लो, ठीक है। सोशल मीडिया से ज्यादा मत जुड़े। यूट्यूब पे सिर्फ वही चैनल सब्सक्राइब करो जो तुम्हारे काम के हैं, फालतू के चैनल्स को अनसब्सक्राइब कर लो, राइट। चलिए, आशा करता हूं कि एक बड़े भाई की तरह जो मैंने आपको चीजें बताई हैं आप उनको पालन करोगे, और अगली बार जब आप मुझे मिलोगे तो आप कहोगे सर सीए इंटर में आ चुका हूं और मुझे आपसे पढ़ना है, राइट। चलिए guys, all the very best, thank you so much.